हेलो गाइस, आज मैं इस वीडियो में आपके लिए बताऊंगा ई श्रम कार्ड में आखिर में क्यों नहीं आए खाते में एक हज़ार रुपये। कुछ लोगों को तो एक एक हज़ार रुपये आ गए हैं पहली किस्त और कुछ लोगों की नहीं आई है। तो वो गलती क्या है ई श्रम कार्ड में और कैसे सही करते हैं, तो मैं आपके लिए इस वीडियो में बताऊंगा। तो मैं सही करने वाला जो गलती है उसे सही करने वाला जो वीडियो का लिंक है वो आपके लिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और बाकी का जो प्रॉब्लम है मैं आपके लिए बता दे रहा हूँ, इसमें क्या क्या जो प्रॉब्लम है इसलिए एक हज़ार रुपये नहीं आए। तो गाइस हमें यहाँ देखना है, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है जल्द सुधरवा लें इन गलतियों को। यहाँ लिखा हुआ है जल्द सुधरवा लें इन गलतियों को। जैसे फर्स्ट में हमारी जो गलती है वो क्या है यहाँ पर लिखा हुआ है, जैसे कि मैं आपके लिए सिलेक्ट करके दिखा दे रहा हूँ। फर्स्ट जो गलती है हमारी ये मैंने सेलेक्ट कर ली है, इसे यहाँ से मैं पढ़ना है। जैसे कि यदि आपने E shram card E shram card का ई के वाई सी नहीं करवाया है तो आपके खाते में एक हज़ार रुपये नहीं आएंगे। इसके लिए जल्द से जल्द बैंक में जाकर के अपना आधार कार्ड और पैन कार्ड जमा कराएं ताकि आपके खाते की केवाईसी हो जाए। और सेकंड में यहाँ पर लिखा हुआ है, ये सेकंड में लिखा हुआ है श्रमिक द्वारा जल्दबाजी में बहुत सारी गलतियाँ हो जाती हैं, जैसे गलत नाम, पता, मोबाइल नंबर या अकाउंट नंबर। जैसे कि जब भी आप ई श्रम कार्ड बनवाते हैं तो जल्दबाजी में उसमें ई श्रमिक कार्ड में जो अकाउंट की डिटेल होती है वो गलत हो जाती है। थोड़ा भी बहुत भी गलत हो जाएगा तो आपके bank account में पैसा नहीं आएगा। तो जो bank account है उसे ठीक से जा कर के सही करा लें। अगर आपके लिए चेंज कराना है तो चेंज भी करा सकते हैं। तो ये हमारी हो गई सेकंड वाली गलती। और तो थर्ड में यहाँ पर लिखा हुआ है यदि आपने अपना मोबाइल नंबर अपने बैंक खाते से लिंक नहीं करवाया है तो जाकर के अपना बैंक खाते से अपना मोबाइल नंबर जाकर के जल्दी से लिंक करा लें ताकि आपके मोबाइल में मैसेज आ जाए। जब भी आपका एक हज़ार रुपये ई श्रम कार्ड का आपके बैंक खाते में आएगा तो आपके मोबाइल में मैसेज आ जाएगा। तो गाइस ये तीन बड़ी गलती थी, ये जाकर के आप सुधरवा सकते हैं तो आपके bank account में पैसे आ जाएंगे। अगली किस्त आएगी आपकी ये फरवरी के महीने में जा कर के। तो गाइस जल्दी से जल्दी जा कर के अपना bank account detail है वो सही करा लें उसमें। तो गाइस आपके लिए वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करना और मेरे चैनल के लिए सब्सक्राइब करना।